आप देख रहे हैं SDm_news, मैं हूं रियाज अंसारी। आज मैं तारीख शहर औरंगाबाद के सुबेदार गेस्ट हाउस में मौजूद हूं। मेरे साथ मौजूद एन.सी.पी के एक बड़े नेता माने जाते हैं, समाज सेवक माने जाते हैं। चलिए आज महाराष्ट्र की राजनीति पे कुछ उनसे गुफ्तगू करते हैं। सर, मेरा सवाल ये है कि जैसा आप देखें, आप आपने पढ़ा होगा कि शिंदे सरकार को जो है तो शिवसेना का ये सारी बातें हो गई। आप एक बतौर राजनीतिक तौर पे आने वाले समय में कैसा देखते हैं इसको?
देखिए, परिवर्तन हुआ है, इसमें कोई शक और शुबा नहीं है, लेकिन महाविकास अघाड़ी सक्षम है। भले ही सेना का धनुष्यबाण और नाम शिंदे सरकार को गया हो, लेकिन आज भी जनमत और लोगों का प्यार उद्धव जी के साथ है। उनके साथ हमारे नेता आदरणीय शरद चंद्र जी पवार साहब है, कांग्रेस के बड़े लीडर्स हैं, और लोग आज भी उनके साथ में हैं। आने वाले वक्त में जब भी अगर इलेक्शन होगा तो आपको इसका एक बड़े पैमाने पे परिवर्तन नज़र आएगा।
सर, जैसा उदय जी कह रहे हैं कि मेरे साथ नाइंसाफ़ी हुई और मेरे निशान को, मेरी पार्टी के नाम को चुरा लिया गया, एक बतौर एक राजनीतिक तौर पे आप उनके बयान को कैस, कैसा देखते हैं? वाकई साहब ऐसा हुआ है कि खाली एक सियासी बयानबाजी?
नहीं नहीं, बराबर है ना, दुख तो होगा ना भाई, दुख तो होगा कि जिस निशानी पर पूरे एमएलए चुन के आए, मुख्यमंत्री बने, सारी बातें उनके माननीय बाला साहब ठाकरे साहब के माता जो लोग आज राजकारण कर रहे हैं और करते करते अगर कोई छीन ले वे तो दुख तो होगा, वाजिब है उनका दुख। उद्धव जी का जो दुख है बिल्कुल वाजिब है, उनका दुख और उनकी जो बोली है बिल्कुल सच बोल रहे हैं। इस
सर, आने वाले समय में आपको जैसे जिस तरह से फैसले आ रहे हैं, जैसे इलेक्शन कमीशन ने चुनाव अलाटमेंट कर दिया है, सुप्रीम कोर्ट में भी अब शायद बहुत जल्दी कुछ फैसला लग जाए, ऐसी उम्मीद लगाई जा रही है। क्या आपको लगता है कि महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव से चुनाव लग जाएंगे या कारपोरेशन लगेंगे, दोनों में से कोई एक?
मैंने पहले भी कहा है कि म्यूनसिपल कॉरपोरेशन तो आप भूल जाइए, विधानसभा लग जाएंगे, इसमें कोई शुबा नहीं है। म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के इलेक्शन मैंने कहा कि पहले विधानसभा होगी, हालात को देखते हुए, उसके बाद ही कॉरपोरेशन लगेगी। जब तक तो कॉरपोरेशन इलेक्शन नहीं लगता।
सर, आज औरंगाबाद में एक चर्चा यहाँ में जनता के बीच में, क्योंकि हम जनता के बीच में घूमते हैं काफ़ी लोगों से, सच में सही पत्रकार वही होता है जो जनता के मन को टटोले साहब, वरना आजकल तो ये देखने में आता है कि खबर आ गई, खबर पे किसी खबर चला दिया होगा मीडिया, लेकिन बात तो वो दम होना चाहिए कि जनता के बीच में खेल रही हो। और मैं बहुत खुल के सवाल कर रहा हूँ, औरंगाबाद के अंदर एक चर्चा मशहूर है कि भाई एम आई एम आपने आपको सेकुलर पार्टी कहती है, आपने महाविकास अघाड़ी का जिक्र किया, आप प्रकाश अंबेडकर साहब भी जो है तो शिवसेना से उनकी उनकी युति होगी जैसा आपने देखा है, तो एम आई एम को लेने में क्या बुरी बात है? और उसके अंदर दूसरा सवाल, लेने में क्या बुरी बात है नंबर एक, और नंबर दूसरा सवाल ये है कि अगर शिवसेना के पुराने सारी बातों को देखा जाए और एम आई एम को अगर बाजू रखा जाए तो साहब बहुत सी बातें सामने समझ में आती हैं। मैं इशारा इशारा पूछ रहा हूँ, उसके बारे में क्या कहेंगे आप?
देखिए, तुम्हारा इशारा जिस तरफ है मैं बिल्कुल समझ रहा हूँ कि आ, हमारे पार्टी के अंदर mim को लेने के विषय पे इससे पहले भी जम के चर्चा हुई है। जैसा प्रकाश अंबेडकर साहब का विषय आया कि भाई उद्धव जी के साथ जाके वो का चुनाव लड़ रहे हैं, अभी महाविकास आघाड़ी के नेताओं के अपने अपने विचार चल रहे हैं। मैंने इससे पहले भी कहा था और आपको शायद याद होगा, ये मैंने भी बोला था कि एक बार मैंने मुलाकात किया था ओवैसी साहब से, यहीं एक गेस्ट हाउस में। मैं एक नया शख्स था, खैर अब वो याद रखे ना रखे वो तो पता नहीं, लेकिन मैं एक ही शख्स था जब मैंने उनसे कहा था कि साहब एक काम बहुत अच्छा आपने बड़ा किया स्टार्ट के इलेक्शन में कि आपने मुसलमानों को एक जगह लाकर वोटों की ताकत बताई, बहुत काबिल तारीफ़ काम किया आपने। लेकिन मैं ये चाहूँगा कि आगे इसको बरकरार रखने के लिए आप जो है सेकुलर पार्टियों के साथ जुड़ जाए।
जी।
तो खामोशी का उन्होंने नज़ारा दे दिया, तो मैं समझ गया कि इनके विचार एक अलग है। आज के दौर में आपने कहा कि mim को लेकर साथ में चलने में क्या अड़चन है? कोई अड़चन नहीं है मेरे नज़रिए से, तो आज आ जाना चाहिए और ले जा ले लेना चाहिए। mim को साथ में लेकर अगर सेकुलर पार्टी साथ में चलेगी, भले हमारा राष्ट्रवादी क्यों ना हो, तो यकीनन परिवर्तन होगा।
सर एक सवाल ये है, जैसा आपने कहा कि आ जाना चाहिए, अब रनिंग खासदार करण खासदार कई प्रेस कॉन्फ्रेंस में कई मुख्तलिफ ज़राए से उन्होंने कहा है कि हम पे आरोप लगते हैं कि हम बी टीम है, बी टीम के आरोप लगते हैं, चलिए दो दो हाथ कर लेते हैं, आज साथ मिलकर लड़ लेते हैं। अब साहब इतना खुला बोलने के बाद आप क्या बचता है? अब तो ऐसा नहीं होगा हाथ पैर जोड़े आपके पास आके, ऐसा तो नहीं हो सकता ना।
नहीं नहीं, बिल्कुल सही बात है। देखिए, कुछ नेताओं का, बड़े नेताओं का जो भी ऊपर है वो लेवल पे है, लेकिन सोच जो भिन्न भिन्न बनी होती है वो सोच को देखते हुए लोगों की सोच भी बदलती है। और बी टीम का, सी टीम का जो सब्जेक्ट लगा है तो ये आकलन किया गया राजनीतिक लेवल पर। तो आज के दौर में ठीक है, वो सोच अपनी अपनी, मगर मेरी सोच ऐसी है कि आज जो हुआ हुआ, मैंने बोला ना, जो बीते दिन हुआ गया, आज समीकरण को बदलना है तो mim, राष्ट्रवादी कांग्रेस, शिवसेना, ये पार्टियों ने एक जगह आकर लड़ेंगे तो यकीनन समीकरण बदलेगा।
अब सर एक मैं एक बहुत एक, एक सवाल और खुल के पूछ रहा हूँ कि जैसा पहले शिवसेना को लोग अलग निगाह से देखते थे, बाद में महाविकास आघाड़ी आई, और बाद में वो फिर ये चर्चा में आया कि चलो भाई शिवसेना सेकुलर बन गई, ये सारी बातें आपको पता है मीडिया में भी चली। हाँ, मैं एग्जाम्पल तौर पे कह रहा हूँ, हालांकि मुझे पत्रकार के तौर पर ऐसा नहीं करना चाहिए। जैसा आरोप लगते हैं कि मैं mim कट्टर पार्टी है, अरे भाई आप तो अगर उनको अगर साथ में ले लिए तो जैसा आप शिवसेना के बोर्ड के सेकुलर हो गई या सेकुलर है या सेकुलर से बढ़ के काम कर रही है, तो ऐसे हालात भी पैदा हो सकते हैं ना, एक बतौर एक मिसाल के तौर पर।
बिल्कुल, आज मैं बोला ना, राजकारण समीकरण बदल चुका है। आज अगर mim को पार्टी अगर लेके चलती है तो समीकरण बदलेगा और सेकुलर का एक नया डंका बजेगा। नेताओं में, मैं बोल रहा हूँ ना, हमारे पास के लोकल के नेताओं में भी थोड़ा सा मतभेद रहता, मनभेद रहता, इसको बाजू रखना चाहिए।
एम को पार्टी यकीनन हमारी पार्टी कुछ नेताओं का मन बन गया था, लेकिन लोकल पे वो रहता ना अपने अपने अंदर, वो खुद तो डूबे सनम, इसको भी लेके डूब जाएंगे, ऐसे लोग हमारे पास है। वरना एम आई एम हमारे साथ बहुत पहले आ जाती थी, हर हम उसको लेने वाले थे, लगभग ये तय था। लेकिन अब लोकल पे से क्या वो बोला गया, जिन्होंने कहा वो खुद न्यूट्रल हो गए। लेकिन अब मैं कहूँगा आपसे खुलकर कि आज के दौर में हम भी पहल करेंगे, क्योंकि अभी हमारी दो तारीख को बम्बई में मीटिंग है, तो यकीनन मैं इस बात की पहल करूंगा, भले मैं छोटा हूं लेकिन बड़ी पहल करूंगा कि एम आई एम को हमने पार्ट महाराष्ट्र में साथ में ले लेना चाहिए। दो तारीख को हमारी बम्बई मीटिंग है, मैं हमारे नेताओं से बोलने वाला हूँ कि साहब भले ही हम किसी जगह छोटे होंगे, लेकिन हमारे ख्याल बढ़े कि आप महाराष्ट्र में समीकरण बदलना पड़ेगा और जहां मुसलमान सेकुलरिज्म के वोट अगर हमको होना है तो बेशक हमको एम आई एम को साथ लेके चलेंगे तो समीकरण बदलेगा।
सर, आप राष्ट्रवादी के अक्सर मुंबई जाते हैं, मंत्रालय जाते हैं, काफ़ी छोटे बड़े नेताओं से मुलाकात करते हैं और सर एक नेचुरली बात है, जब किसी इंसान से हम मिलते हैं ना तो उसकी आदत, उसकी सोच, उसके विचार, उसकी फितरत भी हमको कहीं ना कहीं मालूम पड़ती है। तो मेरा एक सवाल बहुत खुल के पूछ रहा हूँ कि राष्ट्रवादी में कुल मिलाकर छोटे बड़े कितने ऐसे नेता है, उसका आंकड़ा जैसे सौ में से कितने फीसद लोग एम आई एम के साथ चलने के, इनको साथ में लेके चलने के हक में, एक आंकड़ा एक मिसाल।
आज के दौर में मेरे लगभग काफ़ी लोगों से इस पर चर्चा हुई है। जो लोग न्यूट्रल फेस में चले गए, आप मैं नाम तो नहीं बोलूँगा, वो लोगों को तो कुछ सब्जेक्ट नहीं है, लेकिन हमको और आज हमारी टीम एक्टिविटी है जो काम कर रही है, शहर ज़िले के अंदर ही बात करूँगा मैं, बड़े लेवल पे बात नहीं करूँगा। लगभग साठ फीसदी ऐसे लोग हैं हमारे पार्टी के कि वो चाहते कि एम आई एम को साथ में लेके चलेंगे तो समीकरण महानगर पालिका में हो या विधानसभा में हो बदलेगा। है लोग, है विचारों में है, सोच किन की क्या बनी थी वो एक वक्त पे थी, चले गई। आज समीकरण सत्ता का भी बदल गया और माहौल परिवर्तन भी हो रहा है। ऐसे दौर में साथ में एम आई एम को अगर लेकर राष्ट्रवादी चलती है, अदर पार्टी को तो नहीं बोलता हूँ, तो हमारे लिए एक अच्छा माहौल भी बनेगा और उसका रिजल्ट भी अच्छा मिलेगा।
अब सर एक बात है, हम देखते हैं मीडिया के माध्यम से जब भी चुनाव का अवसर आता है या इसको मुख्तलिफ प्रोग्राम होते हैं, मैं बहुत खुल के पूछ रहा हूँ, एम आई एम पर जो है बीजेपी का बी टीम होने के मतलब एक बाज़ाब्ता आरोप लगते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, भाषण में बोला जाता है। साहब एक तरफ जो है तो उनके ऊपर बी टीम कह देना, बीजेपी से मिला हुआ कह देना, और एक तरफ आप जैसे कुछ लोग अलग से इशारे देना, तो आपको नहीं लगता है कि ये दो अलग अलग तरह की बातें हो रही है? अगर आपको मिलना है, पहल करना है, तो कहने का बयानबाजी पर रोक लगाना पड़ेगी।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है, और आप जो बोल रहे बिल्कुल मैं भी खुल के बोल रहा हूँ। देखिए वो दौर का बयान और आज के हालात बहुत चेंज हो गए हैं। तो मैं बोल रहा हूँ कि हालात को देखते हुए शेष पार्टी के हमारे नेताओं से मैं पहल करूँगा ना, मैं बोल रहा हूँ ना, भले जिसको विरोध में जाना हो जाएंगे, मैं बोलूँगा कि आज हमको परिवर्तन हालात के हिसाब से एम आई एम और अदर सेकुलर पार्टी के साथ जाकर एक महाज बनाना पड़ेगा, तो माहौल में परिवर्तन आएगा और एक वोटों का एवरेज भी बढ़ेगा और कहीं ना कहीं समीकरण के अंदर अच्छा रिजल्ट मिलेगा। मैं मैं बोल रहा हूँ और मैं बड़ा खुलकर बोलता हूँ, मैं कहीं मन में भी नहीं रखता और दिमाग में भी नहीं रखता। ठीक है ना, उस दौर में जो था बोले लोगों ने, आज का दौर, आज का परिवर्तन दोनों चेंज हो गए, समीकरण भी बदल गए और सत्ता परिवर्तन भी बदल गए। और आने वाले वक्त में अगर हम ऐसी कभी कुरघोड़ी करते बैठेंगे, मैं पन्ने में रहेंगे, इसको नहीं लेंगे उसको नहीं लेंगे, अपना चलेंगे, तो माहौल ऐसा हो जाएगा कि तुम खुद भी डूब गए और तुम औरों को डुबा देंगे। तो हालात को बदलना है तो एम आई एम को मैं खुलकर बोल रहा हूँ, जिसको जो सोचना है, पार्टी के शीर्ष नेताओं को मेरे प्रति क्या कंप्लेन करना है कर सकते हो। मैं बोल रहा हूँ खुलकर कि आज के दौर में एम आई एम को साथ में लेकर चलना ज़रूरी हो गया। सेकुलरिज्म के वोट को अगर एक जगह रखना है, माइनॉरिटी के एक जगह रखना है, तो आपको एम आई एम को साथ में लेकर चलना चाहिए, समीकरण बदलेगा।
सर हम ऐसा देखते हैं, काफ़ी मौके पे देखा गया अलग अलग पार्टी में जो नेता जितना बेबाक बोलता है, जितना खुलकर बोलता है, आखिरी में पार्टी उसको बाहर का रास्ता बताती है। कुछ ऐसे वाक़े देखने में महाराष्ट्र में, क्या कहेंगे इसके ऊपर? समझ गए क्या मैं कह रहा हूँ?
मैं तो मैं तो तैयार हूँ जी। मैं वो शख्स हूँ जो पार्टी के साथ तेईस साल से एक ही बैनर लेके चल रहा हूँ और बड़ा खुलकर बोलता हूँ और कायदे से बोलता हूँ। कल किसी पार्टी के नेता, अभी ये मेरा बीच के भी मसला चढ़ा था, उसमें पार्टी के हम पर दबाव थे। हम दबने वाले में नहीं, हम तो पवार साहब के एक कट्टर कार्यकर्ता है। हम तो अजीत दादा और पवार साहब को देखकर पार्टी में रहते हैं। चूट पुट लीडरों लीडरों के प्रेशर में सलीम पटेल वायगांवकर ना कभी आया और ना कभी आएगा। इस मसले पर अगर पार्टी जवाब तलब करती है तो सलीम पटेल जवाब देने की भी ताकत रखता है।
सर आने वाले समय में एक एग्जाम्पल के तौर पे कह रहा हूँ, खैर जनता की बड़ी ख्वाहिश है कि mim के साथ गठबंधन हो जाए, और मैं भी चैनल के माध्यम से पूछता हूँ, लोग मुझे भी कहते हैं पत्रकार साहब औरंगाबाद में अब अकेले पत्रकार है जो mim से गठबंधन चक्कर में रहते। मैं कहता हूँ देखिए साहब, मेरा चैनल, मेरी पत्रकारिता जनता की से चलती है, जनता मुझसे कहती है तो मेरा कर्तव्य बनता है कि मैं जनता की बात को उठाऊँ। सही है सर, इसमें कोई शक नहीं है। मेरा सवाल ये मैं होने जा रहा है कि मान लीजिए उदाहरण कि अगर युति नहीं होती है बाय the way और mim अपने दम पर अगर इलेक्शन में आ जाती है, विधानसभा में कितना नफ़ा नुकसान होगा?
देखिए, आज का माहौल परिवर्तन हो गया और अगर इंडिपेंडेंट अगर लड़ते हैं तो हमारे आज की बात बताता हूँ कि इंडिपेंडेंट का माहौल नहीं है, अकेला लड़ने का आज नहीं है। कारवां बनाकर चलेंगे तो सफलता मिलेगी। मैं एकदम खुलकर बोल रहा हूँ कि इसमें नुकसान हो सकता
सरकार बनेगी या नहीं बनेगी?
नहीं। किसी एक पार्टी की सरकार तो पॉसिबल ही नहीं है। आप आप ये मन से निकाल दो कि एक पार्टी दावा कर रही है, नहीं हो सकता। कोई पार्टी आज, जैसा कि आज गठबंधन परिवर्तन का राजकारण समीकरण होकर इतना बड़ा सरकार एक रात में पलट गई, कुछ न कर सके सब होकर भी खाली हाथ लौट गए तेरे कूचे से, ये मिसाल हो गई है आज। तो मैं खुला बोल रहा हूँ कि गठबंधन बनाना चाहिए और मैं मैं आपके माध्यम से कहूँगा हमारे खासदार साहब से भी, जो प्रांत के अध्यक्ष है एम आई एम के, जलील साहब से भी, और गफ्फार कादिर साहब जो हमारे पुराने राष्ट्रवादी के सिपाही थे और अच्छे बेबाक लीडर भी थे, कि आप भी पहल करिए।
देखिए, बड़े पैमाने पर ना तो छोटे पैमाने पे करिए, लोगों को बोलिए, बताइए, हम भी चलेंगे, हम जाकर लोगों से मिलेंगे और बोलेंगे कि हालात और एक सियासी समीकरण बदल रहा है, हमको बदलते हालात को देखते हुए इसमें कहीं ना कहीं एम और राष्ट्रवादी मिलकर लड़ेगी तो यकीनन परिवर्तन होगा।
सर, पिछले विधानसभा चुनाव में एमआईएम पर आरोप लगे थे कि उनकी उनकी वजह से 40-45 जो भी सीट गिरे हैं उसकी वजह से सरकार जो है तो जो जो तो गिर गई थी। महाराष्ट्र में ऐसे हालात बदले थे, तो क्या वो मंजर फिर आ सकता सर अगर नहीं होती नहीं हुई तो, जैसा आरोप लगे थे?
उससे भी भयानक मंजर हो सकता। वो आरोप क्या लगे थे पता नहीं, समीकरण और मैं बड़ा बता रहा हूँ ना कि परिवर्तन की सत्ता है और समीकरण और आज के हालात बहुत बदल गए। अगर ऐसा होता रहेगा तो उससे खतरनाक हालत हो जाएंगी। हालात ख़राब चल रहे हैं महाराष्ट्र में, डिवाइडेशन बदल रहा है, कास्टिज्म का राजकारण चल रहा है। और ऐसे टाइम में अगर हम सेकुलर जो ठीक है वो उन पे आरोप क्या लगे थे हो गया, ख़त्म होगा इशू। आज परिवर्तन का माहौल चल रहा है, लोग परिवर्तन के साथ चल रहे हैं। और अगर आज भी अगर हम अपने मैं पन्ने पर रहकर अगर बोलेंगे कि हम अकेले चलेंगे तो अब अकेले चलने का दौर नहीं है।
सर, इत्तेफाक से देखिए, मीडिया में आपने पढ़ा होगा 25-26 को शायद महाराष्ट्र मुंबई के अंदर एमआईएम का एक अधिवेशन है, तमाम महाराष्ट्र के छोटे बड़े नेता शायद मौजूद रहेंगे, असद साहब मौजूद रहेंगे, अकबर साहब मौजूद रहेंगे। तो मैं बहुत खुल के पूछ रहा हूँ कि आप अकबर साहब को, असद साहब को, क्योंकि मौका बड़ा अच्छा है, पूरे महाराष्ट्र के लोग मौजूद हैं, कार्यकर्ता मौजूद है, जिला अध्यक्ष है, तालुका अध्यक्ष है, बड़े बड़े आमदार भी है, खासदार भी है। सोचेंगे कि भाई आप पार्टी का जो भी आप चर्चा करेंगे, अधिवेशन ले रहे हैं, लेकिन खुल के इस चर्चा में आए कि अघाड़ी की भी बात हो जाए, युति की बात हो जाए, ताकि खुल की जितनी बात होंगी तो बाहर मैसेज चला जाएगा।
मैं एक बात के लिए बधाई देता हूँ, इनका पहला अधिवेशन है, दिल से बधाई है। मैं चाहूँगा कि असद ओवैसी साहब मंच से ऐलान कर देवे, अकबर साहब भी मंच से ऐलान कर देवे और इम्तियाज़ जलील साहब और डॉक्टर गफ्फार कादिर साहब भी ऐलान करे कि हम पार्टी राष्ट्रवादी हो या कांग्रेस हो, हम सेकुलर के साथ चलने को तैयार हैं। यकीन मानो इसका इतना इफेक्ट पड़ेगा कि ना चाहते हुए भी ना चाहते हुए भी चाहना पड़ेगा, क्योंकि समीकरण बदल रहा ना भाई। आज अगर हम मैं मैं करते चलेंगे तो मैं का घर खाली है। देखिए, मराठवाड़े में हम अपनी बात करते कि बड़ा माहौल ख़राब होगा, तो समीकरण बदलने के लिए एक आवाज़ उन्हें लगाना चाहिए, एक आवाज़ इन्हें लगाना चाहिए कि तू उधर से हम इधर से आते, हम बनेंगे तो यकीन परिवर्तन होगा।
सर, एक जहन में बात याद आ गई, अभी हाल ही में जो है तो राजेश टोपे साहब बुड्ढी लाइन में आए थे और मैंने उनसे कहा था कि महाराष्ट्र में गठबंधन का माहौल चल रहा है और जनता में चर्चा है कि एमआईएम को गठबंधन लेना चाहिए, और ये खासदार साहब के बयान भी आया है। तो उन्होंने कहा था कि इम्तियाज़ जी मेरे क्लासमेट है, मेरे बचपन के दोस्त हैं, वो एक अलग विषय है, लेकिन अगर वो सेकुलर बन जाते हैं तो उनका welcome है। फिर यही सवाल मैंने खासदार साहब से किया था तो खासदार साहब ज़रा भड़क गए थे। आप समझ गए होंगे और सारी बात आपके, ये दोनों पहलू को आप कैसा देखते हैं?
देखिए, राजेश भैया हमारे संपर्क नेता है और उनके विचार उनके विचार हो सकते वो अपने विचारों से। अब सेकुलर होना या सेकुलरिज्म का कोई सबूत देना आज के दौर में मैं मैं समझता हूँ कि ज़रूरी नहीं है। राजकारण में हर चीज़ का अगर हम सबूत देते बैठेंगे तो समीकरण यूं ही बदल जाएगा। तो आज जो हुआ गया, मैं तो बोल रहा ना, जो बीत गया उसको छोड़ दो। आज के दौर में भैया साहब को भी हम बोलेंगे, वो संपर्क नेता है हमारे, कि भाई जो गया भैया साहब वो गया, ख़त्म गया। आज आप संपर्क नेता होने के नाते से आप भी पहल करिए, दादा को हम भी बोलेंगे, हम भी बोलेंगे, हम बड़े साहब को भी लेटर लिखेंगे, बराबर लिखेंगे, क्योंकि हम भी पार्टी के सिपाही है। तेईस साल से बैठे एक जगह झंडा गाड़ के, हम कभी इधर उधर गए नहीं। तो हम एक बेबाक तरीके से बात रखेंगे कि आज एम आई एम को लेना बहुत ज़रूरी है। भले वो तुमको जो सोचना है वो सोचिए, वो सोच ख़त्म कर दीजिए। यहाँ सोचने में समझने में सब बदल रहा है। मैं इशारों में नहीं, खुला बोल रहा हूँ। अगर सोचते रहेंगे तो वो सोच के परे फैसला आ जाएगा। जनता अब समीकरण के मुद्दे पे चल रही है और जनता चेहरों पे चल रही है। एक बात ध्यान रखिए, पार्टियां सब अलग हो गई, जनता चेहरे पे देख रही है कौन हमारे काम में आएगा। तो जो सामने आएगा काम करेगा, जनता उसके साथ जाएंगी। ये निकाल दिए कि ये ऐसा हुआ, कुछ नहीं, जनता चेहरा देखने वाली है। वो किस पार्टी का है काय का वो देखेगी नहीं वक्त पर। जो साथ में हमारे खड़ा था हम उसके साथ खड़े रहेंगे। सोच बनी है तो सोच को बदलना है और समीकरण को बदलना है, तो कहीं ना कहीं हमको एम आई एम को साथ लेकर चलना ये ज़रूरी हो गया।
सर अगर एम आई एम अगर आ गई, पहले कहा था कि इत्तेफाक से अगर नहीं आई, अब आ गई मान लीजिए उदाहरण के तौर पर, तो महाराष्ट्र में कितना उसका प्रभाव पड़ेगा, कितना प्रभाव पड़ेगा? क्या किसी की से समर्थन लेने की नौबत आएंगी या नहीं आएंगी?
नहीं नहीं, समर्थन तो लेना पड़ेगा। देखिए मैं फिर बोल रहा हूँ, अगर एम आई एम आने के बाद भी एम आई एम अगर आ जाती है तो मेरे को लगता नहीं, नहीं नहीं लगभग मैं सम, मैं समझता हूँ ना कि अगर एम आई एम अगर साथ में आए तो चालीस पचास सीट का ऐसी इजाफा हो जाएगा।
कितने कितने सीट बढ़ेंगे सर, कितने सीट बढ़ेंगे?
माइनॉरिटी बहुल इलाके के जो वोट डिवाइडेशन में जाते हैं, अदरवाइज इधर उधर, तो कहीं ना कहीं ये समीकरण अगर एम आई एम, राष्ट्रवादी कांग्रेस, शिवसेना, अदर जो भी आ, हमारे प्रकाश अंबेडकर साहब की पार्टी है, वंचित अघाड़ी है, और एम आई एम का उसमें वजूद आ जाएगा तो यकीनन हम पाँच और दो में डिफरेंस आ जाएगा और हम पाँच की ताकत महाराष्ट्र में सरकार बना लेगी, हंड्रेड परसेंट बना लेगी।
जी।
फिर अदरवाइज़ किसका समर्थन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी,
अब सवाल इसमें है साहब कि प्रकाश अंबेडकर साहब जो अभी हाल ही में शिवसेना में साथ गए हैं, तो फिर जैसा इनके जो जो भी कारण रहा हो मतलब इनके टूटने का, तो फिर शायद वो बातें फिर दोबारा ताज़ा ना हो जाए, ये भी हो सकता है।
नहीं होगी ताज़ा। देखिए प्रकाश अंबेडकर साहब एक सुलझे हुए नेता है, समझदार है, वो राजकारण को भली भांति जानते हैं, हालात को वो भी भाप रहे हैं। और मैंने मैं तो छोटा हूँ बहुत, लेकिन मैं बिल्कुल इस बात की आशा और उम्मीद रखता हूँ कि हालात को देखते हुए वो सारे पुराने बातों को भूलेंगे और बिल्कुल welcome करेंगे कि बहुत अच्छी बात है कि एम आई एम भी हमारे साथ आ रही है। तो टुकड़े नहीं बटेंगे बल्कि हम पाँच हो जाएंगे, बहुत अच्छी बात है, वो सोचेंगे, इसमें कोई उनकी नहीं सोचने वाली बात नहीं है, ऐसा मुझे नहीं लगता।
अब सवाल एक और जहन में आ गई साहब, जाते जाते अब क्या करूँ, बात सवाल आते हैं मैं पूछ पूछ रहा हूँ कि औरंगाबाद की मिसाल ले लीजिए। दोनों नेताओं ने कहा था कि भाई सीट का मसला था, खादा साहब इतने मांग रहे थे उतने मांग रहे थे, बहुत सी बात इस्लाम में जो इस्लाम भी लगे। मैं बहुत खुल के पूछ रहा हूँ, अगर मान लीजिए ऐसा समीकरण बनता है तो फिर मैम को कैसे रूप से चलना चाहिए, किस ढंग से कि भाई जितने सीट दी उतने चुपचाप ले लो या हिस्सेदारी करो, क्या है?
नहीं नहीं, आज एमपी है, उनका दायित्व तो बनता है, अबाउ एट्टी परसेंट वो दावेदारी कर सकते हैं, हंड्रेड परसेंट कर सकते हैं।
नहीं, पूरे महाराष्ट्र की बात कर रहा हूँ
क्योंकि नहीं, मैं यहाँ की बात कर रहा हूँ, महाराष्ट्र के अंदर तो खैर थोड़ा बहुत नीचे हो जाएगा कि भाई ठीक है, जहाँ वो तीस मांग रहे थे आज महाविकास आघाड़ी में तो दस पंद्रह सीट वो डिफरेंस हो सकता। दावेदारी कोई नहीं करेगा, हम पांच जब एक जगह आ जाएंगे तो दो सौ अट्ठासी के डिवाइडेशन के हिसाब से कहीं ना कहीं इनको भी अच्छा सा उसमें ग्राउंड मिलेगा और इनकी भी अपनी एक ताकत बनेगी। दावेदारी तो मैं नहीं बोल सकता हूँ, लेकिन इनकी हिस्सेदारी वाकई में उसमें एक मेजर काम करेगी।
मैं। से आपने सलीम पटेल साहब की बात को सुना। हम जनता के बीच में रहते हैं, काफ़ी लोग कहते हैं पत्रकार साहब आप एम आई एम के लोगों से मिलते हैं, राष्ट्रवादी से मिलते हैं, कांग्रेस से मिलते हैं, सारी पार्टियों से मिलते हैं, गठबंधन पे क्या चल रहा है ज़रा आप भी पूछ लिया कीजिए। तो मुझे बड़ा आश्चर्य होता है, हंसी भी आती है कि मैं इतना बड़ा मीडिया नहीं हूँ। खैर मीडिया छोटा बड़ा नहीं होता है, लेकिन एक लोगों की सोच भी होती है। तो खैर ये जनता की मन की बात थी, बहुत खुल के मैंने पूछा हूँ, बहुत खुल के इन्होंने कहा है। और जनता में जो बात चल रही है मैं तमाम महाराष्ट्र के नेताओं के सामने रखने जा रहा हूँ कि सर आज जनता में चर्चा है शिवसेना को लेकर और एम आई एम को लेकर। आप कुछ बात आप समझ सकते होंगे तो आप समझने का प्रयास कीजिए कि आज लोग कह रहे हैं कि शिवसेना बहुत सेकुलरवादी बन गई है। तो सवाल ये कि पहले सेकुलर नहीं थी, सवाल ये ये लोग कहते हैं, लोग कह रहे हैं। अब सवाल ये है कि एम आई एम को लेकर जैसा शिवसेना कांग्रेस के साथ राष्ट्रवादी के साथ अगर महाविकास आघाड़ी बनाती है तो जैसा कहा जाता है कि भाई अब चेहरा बदल गया है, शिवसेना बदल गई है, ऐसा मीडिया में बाता में जो जो चर्चा में आती है। तो सवाल ये है कि फिर एम आई एम ने ऐसा क्या किया है, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, लोग काफ़ी लोगों ने कहा है कि एम आई एम ने ऐसी कौन सी भयानक गलती की, ऐसा क्या किया। और फिर जब कुछ बातें निकल के आती हैं तो लोग इशारों इशारों में कहते हैं कि भाई ज़रा पिछले दौर भी उठा के देख लीजिए, किन्हें विधानसभा में क्या बोला, किन्हें कौन से भाषण में क्या बोला, कितना इन्होंने बोले हैं। ऐसा लोग हमसे पूछते हैं तो हम बोलते हैं भैया राजनीति की बात है, हम पत्रकार हैं, हमारा काम है तुम्हारे स्टेटमेंट को लेना और बता देना। अब सरकार का काम है उनकी बात को सुनना और जनता का काम है आने वाले चुनाव में उसका परिवर्तन में रूप में कैसा लाना। बहरहाल अब जनता की भी ये बात, तमाम बातें जनता की अदालत में है। और जैसा सलीम पटेल साहब ने कहा, यकीनी तौर से आज महाराष्ट्र में अगर वाकई ऐसी ताकतों को रोकने की ज़रूरत है तो जो सेकुलरवादी है, जो सेकुलरिज्म को मानते हैं, दिल से मानते हैं, यकीन तो चाहे कोई भी पार्टी हो, उनको एक जगह आना चाहिए। आज जनता में चर्चा है तो उम्मीद करते हैं कि आप ये वीडियो वायरल होने के बाद आप लोग कोई राजनीति ना करें, टिप्पणी ना करें, ये उसका बिक गया, ये उसका बिक गया, वो उसकी सी टीम है, बी टीम है। अगर इस बात से आप एहतियात करें ये मैं नहीं कह रहा हूँ, जनता के बहुत जिम्मेदार लोग कह रहे हैं, जैसे इन्होंने भी कहा है। तो उम्मीद करते हैं आने वाले समय के अंदर समीकरण बदल सकता है और महाराष्ट्र में कोई अच्छी बातें देखने को मिल सकती है, वरना तो सब चल रहा है, हम भी चल रहे हैं, आप भी चलते रहेंगे, हम मीडिया वाले हम भी आपको बताते रहेंगे। जय हिंद, जय।